बोश्पुरी के दोस्ट उपदिश्टार रवी किशन और मनुष्टिवारी आज भले ही दोस्त हो लेकिन एक वक्ट पर दोनों एक दूसरे को फुटी आख नहीं सुआते थे मनुष्ट ने एक रिसेंट इंटर्विव में कहा कि भोश्पुरी में उनकी और रवी किशन की इस्तिती बिलकुल सलमान और शारुक जैसी थी दोनों एक दूसरे के साथ कॉम्पिटिशन रखते थे मनुष्ट का कहना है कि रवी उनसे फिल्मों में पिटना तक नहीं चाते थे एक भोश्पुरी फिल्म में रवी किशन विलेन थे जबकि मनुष्ट ने पुलिस वाले का रोल किया था एक सिक्वेंस में रवी को मनुष्ट के हाथों मार खानी थी रवी को ये चीज़ पसंद नहीं आई उन्होंने डारेक्टर से कह दिया कि वो मनुष्ट से मार नहीं खाएंगे रवी किशन ने भी आपकी अदालत में ये बात मानी थी कि उनके और मनोज के बीच इगो कलेश होता था दोनों को एक दूसरे से कम सफलता बरदाश्ट नहीं थी रवी किशन और मनोज तिवारी के पीच भलेई एक वक्त पर कलेश रहा हो लेकिन आज दोनों काफी अच्छे दोस्त हैं दोनों बीजेपी से सांसत है रवी किशन जाई यूपी के गुरकपुर से सांसत है वही मनोश लगातर दो बार से उत्तर पूर्वी दिल्ली संसदी शेट से सांसत है ये दोनों अकसर साथ में चुनाव प्रचार करते देखे जाते हैं इन दोनों के अलबा बोश्पुरी में एक ओर सुपरस्टार दिनेश लाल यादव और फनीरुहा भी आजमगर से एमपी है 2022 के उप्चुनाव में अखिलेश यादव के खाली के सीट पर उन्होंने जीत तर्च की थी इसी के साथ बने रही है राजनमा डिवी के साथ दने बाद